इस क्वेश्चन में हमें कहा है, गिवन है हमें कि one is a zero of polynomial. One जो है जीरो ऑफ द polynomial है। P of x is equal to a x square minus three a minus one into x minus one का। तो सबसे पहले इस में हम जो polynomial गिवन है उसको कॉपी कर लेंगे। इसमें p ऑफ x का मतलब है polynomial को हमने p से रिप्रेजेंट किया है और उसकी value of polynomial p depend on the value of x। और साथ में हमें ये कहा है कि one is a zero of the polynomial p of x। One जो है जीरो है polynomial p of x का। अब जीरो क्या होता है? Zero of the polynomial, zero of the polynomial क्या होता है? Is that value of variable, वो वैल्यू वेरिएबल की, वेरिएबल यानी कि इसमें वेरिएबल क्या है? X है, which makes the value of whole polynomial equal to zero। जो x की ऐसी वैल्यू जो पूरे polynomial को इक्वल टू जीरो कर दे। तो इसमें हमें जीरो क्या दिया है? वन। दैट मीन अगर हम x की जगह वन डालेंगे ना, तो जो ये गिवन polynomial है वो इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो वही मैं करने वाला हूं अभी। देखो x की जगह इधर मैंने वन डाला और इधर वन का square minus three into a minus one, again इधर ब्रैकेट के बाहर x है और यहाँ पर कोई साइन नहीं है ब्रैकेट और x के बीच में, तो हम मल्टीप्लाई का साइन कंसीडर करते हैं, याद रखना। तो ये मल्टीप्लाई में वन हो जाएगा और यहाँ पर माइनस वन आ जाएगा। और इसको हम जैसे ही हमने जीरो की वैल्यू डाल दी, x की जगह जो जीरो की वैल्यू थी, जीरो कितना था? वन था, तो x की जगह हमने वन डाला तो polynomial किसके इक्वल हो जाएगा? जीरो के इक्वल। मैं आपको बता चुका हूं। तो अब इसको सॉल्व करना है, a को आप ऐसे ही रहने दो। अब वन का स्क्वायर क्या होता है? वन, तो a मल्टीप्लाई बाय वन। अब क्या करो कि इस थ्री और इस वन को पहले मल्टीप्लाई कराओ, थ्री वन दा थ्री, तो इसको हम ऐसे लिख देंगे। और अभी हम ब्रैकेट नेक्स्ट स्टेप में ओपन करेंगे, थ्री वन दा थ्री कर दिया और in bracket a minus one is equal to zero. Any number multiply by one क्या होता है? Same number. So a multiply by one क्या होगा? ए ही होगा ना बच्चे, यस सर ए होगा। अब माइनस थ्री को हम ए से मल्टीप्लाई कराएंगे ब्रैकेट ओपन करते वक्त, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री, और माइनस थ्री को वन से भी मल्टीप्लाई कराएंगे, माइनस माइनस प्लस और three multiply by one is three और minus one is equal to zero.
अब नेक्स्ट स्टेप होगा जो वेरिएबल वाली टर्म है, उसको आप लेफ़्ट हैंड साइड में रहने दो और जो नंबर वाली टर्म्स हैं, यानी कि कांस्टेंट टर्म्स उनको राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर दो। तो इसमें वेरिएबल वाली टर्म्स कौन सी है? ए एक तो ए है और दूसरी माइनस थ्री है। ये एल एच एस में ही रहेंगी। लेकिन जो कांस्टेंट टर्म है वो ज़ीरो के साथ शिफ्ट हो जाएँगी आर एच एस में चली जाएँगी। तो आर एच एस में ऑलरेडी ज़ीरो है तो हमने ये डाल दिया। अब एल एच एस में ये प्लस थ्री था, इसको हम ज़ीरो के साथ शिफ्ट करेंगे आर एच एस में तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। अब एल एच एस में इधर माइनस वन है, ये आर एच एस में जाके प्लस वन हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करना है तो ए के आगे कुछ नहीं है तो वन है। अब प्लस माइनस माइनस होता है तो थ्री में से वन माइनस करेंगे टू आएगा, साइन ग्रेटर का तो minus two a is equal to, अब इनको सॉल्व करो, zero minus three is minus three plus one. अब माइनस टू ए, अब इसको सॉल्व करना है minus three plus one, minus plus minus three minus one is two and sign greater का तो माइनस टू। सो अब लास्ट स्टेप है हमारा, ए की वैल्यू फाइंड हो जाएगी। इसके बाद ए इज इक्वल टू क्या होगा, इधर जो ये है ना माइनस टू ए से मल्टीप्लाई हो रहा है, जब बीच में कोई साइन नहीं होता तो हम मल्टीप्लाई का साइन कंसीडर करते हैं। तो ये एल एच एस से आर एच एस में जाएगा, माइनस टू पूरा का पूरा जाएगा, साइन नहीं चेंज करेंगे क्योंकि हम माइनस से प्लस में नहीं ले जा रहे, हम मल्टीप्लाई से डिवाइड कर रहे हैं। तो हम ये माइनस टू का साइन साथ में जाएगा इसका और ये डिवाइजर में आ जाएगा, क्योंकि इधर मल्टीप्लाई इधर आके ये डिवाइजर में आ गया, यानी कि माइनस टू जो ऑलरेडी यहाँ माइनस टू आया था उसके नीचे यहाँ पर माइनस टू ये वाला आ गया। अब देखो ये और ये कट जाएगा, तो दिस इम्प्लाइज दैट अब टू को टू से डिवाइड करेंगे वन, नीचे न्यूमरेटर में टू को टू से डिवाइड किया वन आया, सिमिलरली डिनोमिनेटर को भी टू से डिवाइड करेंगे, यानी कि two divide by two one, so हो गया ये one upon one, a is equal to one upon one, और वन अपॉन वन को हम वन ही लिख सकते हैं कि वन डिवाइडेड बाय वन क्या होगा, वन ही होगा। So finally a is equal to one हमारा आंसर है।